करिए Mantu Online चैनल को mobile internet online technology video सबसे पहले पाने के लिए और दबाइए बेल आइकन को।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से एक नए वीडियो के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। आज के video में हम आपको बताने वाले हैं कि PF अकाउंट के साथ आप अपना आधार कार्ड और पैन कार्ड कैसे जोड़ सकते हैं, कैसे उसमें लिंक कर सकते हैं, खुद से अपनी KYC कैसे कर सकते हैं PF की। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले हमें आ जाना है अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र में। हम चलिए क्रोम ब्राउज़र में आ जाते हैं। ये देखिए मैंने क्रोम ब्राउज़र खोल लिया और यहाँ पर हमें गूगल में टाइप करना है U N A U A N. यहाँ पर हमें U N A login कर देना है। लॉगिन हमने सर्च किया। देखिए यहाँ पर हमें सबसे पहले वाले ऑप्शन पे आ जाना है, मेंबर होम पे। चलिए यहाँ पर हमने इसको क्लिक कर लिया मेंबर होम पे। अब देखिए यहाँ पर हमें लॉगिन करने के लिए बोल रहा है, तो यहाँ पर सबसे पहले हमें यहाँ पर डेस्कटॉप मोड कर लेना है अपने क्रोम ब्राउज़र में। ये इस पर खुलता है अच्छे से। चलिए हम कर लेते हैं डेस्कटॉप मोड। देखिए हमने ये डेस्कटॉप मोड कर लिया। अब यहाँ पर हमें अपना uan number डालना है, तो चलिए हम यहाँ पर uan number डाल लेते हैं। सिंपली कैप्चर कोड डालना है, तो चलिए हम कैप्चर कोड डाल लेते हैं। ये हमने कैप्चर कोड डाल लिया। देखिए हम कैप्चर कोड डाल लेते हैं कि ये कैप्चर कोड हम डाल लेते हैं और यहाँ पर सिंपली साइन इन पर क्लिक कर देते हैं। चलिए ये देखिए ये खुल गया हमारा अकाउंट। अब देखिए यहाँ पर हमें, यहाँ पर देखिए यहाँ पर uan number आ गया, नेम आ गया उनका, यहाँ पर उनकी डेट ऑफ बर्थ आ रही है, यहाँ पर मेल फीमेल आ रहा है उनका, और यहाँ पर देखिए उनका आधार कार्ड भी जोड़ा हुआ है और उनका मोबाइल नंबर वगैरह सब कुछ है, बैंक अकाउंट जोड़ा हुआ है। अब हमें यहाँ पर इनका देखिए नॉट अवेलेबल पैन कार्ड बता रहा है, यहाँ पर इनका पैन कार्ड मिस है, पैन कार्ड नहीं जोड़ा हुआ है। तो देखिए हम पैन कार्ड इसमें कैसे जोड़ेंगे, तो चलिए देखते हैं। हम सबसे पहले यहाँ पर हमें आ जाना है। देखिए यहाँ पर ऑप्शन आ रहे हैं, होम आ रहा है, व्यू आ रहा है, मैनेज अकाउंट, और यहाँ पर आ रहा है ऑनलाइन सर्विसेज। यहाँ पर ऑनलाइन सर्विसेज में आएंगे तो हमें यहाँ से क्लेम जो सबमिट करना होता है PF निकालने के लिए वो यहाँ से भरा जाता है। और यहाँ पर देखिए हमें वो यू व्यू पे आ रहा है, यहाँ पर प्रोफाइल आ रही है, स्टोरी, uan कार्ड और पासबुक का ऑप्शन यहाँ पर आ रहा है। यहाँ पर हमें मैनेज पे आ जाना है। मैनेज पे आने के बाद KYC सेक्शन, ये देखिए यहाँ पर KYC लिखा हुआ है, यहाँ पर हमें KYC पे आ जाना है।
देखिए ये हम KYC पे आ गए, अब ये खुल रहा है। देखिए ये खुल के आ गया सामने। अब यहाँ पर यहाँ से आप देख सकते हैं कि कोई भी डॉक्यूमेंट यहाँ पर देखिए पैन बैंक है, पैन कार्ड है, आधार कार्ड है, पासपोर्ट पासपोर्ट है, ड्राइविंग लाइसेंस है, इलेक्शन कार्ड है, राशन कार्ड है, नेशनल पॉपुलेशन रजिस्ट्रेशन है। यहाँ से आप जो भी डॉक्यूमेंट सबमिट करना चाहते हैं यहाँ पर सिंपली आप कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट नंबर देना होगा, यहाँ पर डॉक्यूमेंट नेम देना होगा और यहाँ पर जैसे बैंक है तो आईएफएससी कोड। तो हमें इनका सब कुछ तो पहले से जोड़ा हुआ है और हमें यहाँ पर इनका पैन कार्ड जोड़ना है। तो पैन कार्ड जोड़ने के लिए हमें सबसे पहले पैन कार्ड पे क्लिक करना है और यहाँ पर पैन कार्ड का नंबर डालना होगा। तो चलिए हम पैन कार्ड का नंबर डाल देते हैं। यहाँ पर देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने पैन कार्ड नंबर डाल दिया और यहाँ पर उनका नाम डाल दिया है। यहाँ पर डॉक्यूमेंट नंबर है और यहाँ पर उनका नाम और यहाँ पर सिंपली यहाँ पर देखिए हमें यहाँ पर सेव पे क्लिक करना है। चलिए हम सेव पे क्लिक कर देते हैं। देखिए हम सेव पर क्लिक कर रहे हैं, ये लोडिंग हो रहा है डॉक्यूमेंट। वहाँ से पैन कार्ड अपलोड करने के बाद यहाँ पर हमें आ जाना है दोबारा से उनको चेक करने के लिए। तो चलिए हम फिर से मैनेज अकाउंट पे चलते हैं और यहाँ से KYC सेक्शन में आना है। चलिए हम दोबारा से KYC सेक्शन में आए, यहाँ पर देख लेते हैं हम कि हमारा पैन कार्ड अपलोड हुआ है कि नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर देखिए KYC pending for approval में हमने जो अभी पैन कार्ड डाला था वो यहाँ पर देखिए अपलोड हो चुका है। यहाँ पर पैन नंबर आ रखा है और यहाँ पर डॉक्यूमेंट नाम आ रखा है। यहाँ पर देख सकते हैं उनका नाम है रंजीत कुमार। देखिए यहाँ पर, अब यहाँ पर देखिए यहाँ से हमने अपलोड कर दिया। अब यहाँ पर KYC pending for approval है, यहाँ पर उनका देख लीजिए, यहाँ पर यहाँ पर जो जो उनका कॉन्ट्रैक्टर है वो अगर अप्रूव कर देगा तो यहाँ पर देखिए नीचे आ जाएगा। यहाँ पर देखिए इन्होंने पहले से आधार कार्ड अप्रूव करवा रखा है तो यहाँ पर आ रहा है डिजिटली अप्रूव KYC। तो ये भी अभी पेंडिंग में है। अगर यहाँ अगर इनका एम्प्लॉय अप्रूव कर देगा तो ये यहाँ पर आ जाएगा जहाँ पर ये आधार कार्ड है। तो इस तरह से उनका KYC हो गया, KYC हो जाएगा और इनका जो पैन कार्ड इन्होंने जोड़ा है वो इसके साथ लिंक हो जाएगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। तो आज की वीडियो में आपने सीखा कि अपने PF अकाउंट से आप कोई भी डॉक्यूमेंट कैसे लिंक कर सकते हैं, कैसे KYC कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। देखते रहिए Mantu Online चैनल को, सब्सक्राइब ज़रूर करें, share subscribe like share subscribe ज़रूर करें। धन्यवाद, तब तक के लिए धन्यवाद। वंदे मातरम।